नमस्कार, आज हम कुछ महत्वपूर्ण अलंकारों के बारे में चर्चा करेंगे, जिसमें हमारे पास जो महत्वपूर्ण दो अलंकारों को पहले लेंगे, जिनका नाम है पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार और वित्सा। कुछ लोग इन दोनों को एक ही मानते हैं, लेकिन इसमें जो सूक्ष्म अंतर है उन्हीं अंतर के आधार पर इन दोनों को हम समझने का प्रयास करेंगे। पहला है हमारे पास पुनरुक्ति या उसी को पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार कहते हैं। इसकी परिभाषा है, काव्य में जहाँ कोई शब्द की पुनरुक्ति अर्थात पुनः आवृत्ति हो पर अर्थ में भिन्नता ना हो, वहाँ पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार होता है। यानी कोई शब्द की आवृत्ति दो बार हो और दोनों के मध्य जो है योजक चिन्ह हो, तो वहाँ पे हम कह सकते हैं कि पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार होगा। उदाहरण लेके चलते हैं, राम राम कहते रहो धरे रहो मन धीर। यानी यहाँ पे देखिए एक शब्द है राम, दूसरा शब्द है राम, दोनों के बीच योजक चिन्ह है, तो यहाँ पे राम राम शब्द में पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार होगा। दूसरा उदाहरण है मधुर मधुर मेरे दीपक जल, यहाँ पे मधुर मधुर शब्द में पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार होगा। उसके बाद अपन देख लेते हैं वित्सा अलंकार। वित्सा अलंकार की परिभाषा में क्या होगा, काव्य में जहां घबराहट, ईर्ष्या, आश्चर्य, घृणा, विरक्ति या रोचकता के भाव के कारण ही किसी शब्द का दोहराव हो जाए, वहाँ वित्सा अलंकार होता है। यहाँ पे शब्द की दोहराव तो होगा, लेकिन कंडीशन है, किस कंडीशन में कि या तो आश्चर्य की भाव हो, ईर्ष्या की भाव हो, घबराहट की भाव हो, घृणा का भाव हो, विरक्ति, रोचकता आदि का भाव हो, और उस कंडीशन में यदि शब्द की दोहराव हुआ हो तो वहाँ पे वित्सा अलंकार होगा, जबकि पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार में ऐसा नहीं था, केवल शब्दों की दोहराव बोला गया है। लेकिन यहाँ पे बोला गया है कि जब घबराहट, ईर्ष्या, आश्चर्य, घृणा के भाव के कारण कोई शब्द की दोहराव होता है तो वहाँ पे वित्सा अलंकार होता है। उदाहरण देखते हैं, राम राम इतनी गंदगी मैं तो पार ना जाऊं। यहाँ पे देखिए राम राम इतनी गंदगी, गंदगी शब्द के कारण पार नहीं जाने की बात कह रहा है, गंदगी के कारण से वो पार नहीं जाना चाह रहा है, तो यहाँ पे गंदगी के कारण से घृणा का भाव पैदा होगा और घृणा के भाव के कारण से यहाँ पे राम राम शब्द का प्रयोग हुआ है।
इस कारण से यहाँ पे वित्सा अलंकार होगा। आगे देखो, मारो मारो मार भगाओ आतंकी यमदूतों को। यहाँ पे केयर कीजिए, मारो मारो शब्द की आवृत्ति दो बार हुआ है, योजक चिन्ह भी इनके मध्य लगे हुए हैं। अब यहाँ पे देखिए क्या बताने का प्रयास किया है कि यहाँ पे घबराहट के कारण, यानी आतंकी लोग वहाँ पे हैं और वो एक प्रकार से यमदूत के समान हैं, वो जो है किसी भी व्यक्ति को कहीं पर भी कैसे भी मार देते हैं, इनकी कोई ठिकाना नहीं होता। इस कारण से उनके बारे में जैसी जानकारी प्राप्त होता है लोग बोलते हैं घबराहट के कारण से कि इन आतंकियों को मार मार के यहाँ से भगा दो। यहाँ पे शब्द हुआ है मारो मारो, किसके कारण से आया? घबराहट के कारण से आया। इस कारण से इस शब्द में वित्सा अलंकार होगा। नेक्स्ट है हमारे पास प्रश्नालंकार। वाक्य में जहां या काव्य में जहां पद में प्रश्न किया जाए, पद में प्रश्न किया जाए और साथ ही साथ प्रश्नवाचक चिन्ह का भी प्रयोग वहाँ पे हुआ हो तो वहाँ प्रश्नालंकार होता है। यानी जो काव्य रहेगा, जो कविता रहेगा, उसमें कविता में बीच में कोई प्रश्न अगर कर दिया जाए और प्रश्नवाचक चिन्ह हो तो वहाँ पे प्रश्नालंकार होता है। उदाहरण के थ्रू देखते हैं। जीवन क्या है? जीवन क्या है? निर्झर है, मस्ती इसकी पानी है। यहाँ पे केयर कीजिए, जीवन क्या है, उसके बाद प्रश्नवाचक चिन्ह है, इसलिए यहाँ पे हम बोलेंगे कि प्रश्न अलंकार है। ये सिंपल सा अलंकार है, इनको पहचानना भी आसानी से जाता है, इतना कोई टफ नहीं है। और सौंदर्य बोध में इन बहुत सारे ऐसे काव्य आएंगे जहाँ पे प्रश्नालंकार का प्रयोग किया जाएगा। तो याद रखेंगे कि वे अलंकार जहाँ काव्य में प्रश्न का बोध हो या प्रश्न किया जाए तो वहाँ पे प्रश्नालंकार होता है। उसके बाद हमारे पास चौथा विरोधाभास अलंकार। यहाँ पे शब्द को देखते हैं विरोधाभास, विरोध धन आभास, यानी विरोध का आभास हो। वास्तव में विरोध ना हो लेकिन विरोध का आभास हो तो वहाँ पे होता है विरोधाभास। उदाहरण यहाँ पे देखने का प्रयास करते हैं। शीतल ज्वाला जलती है, ईंधन होता दृग जल का। यहाँ पे क्या बताने का प्रयास किया है? शीतल ज्वाला जलती है। वाक्य को पढ़ोगे तो ऐसा लगता है कि विरोध हो रहा है, विरोधाभास का आभास हो रहा है। देखिए शीतल ज्वाला, कोई भी ज्वाला जो है शीतल नहीं हो सकता, यानी ऑलरेडी विरोध का आभास हो रहा है, क्योंकि ज्वाला जो है शीतल हो ही नहीं सकता, उसमें तेज रहेगा, उसमें गर्मी रहेगा।
तो यहाँ पे स्पष्ट पता चल रहा है क्या, शीतल ज्वाला जलती है, यानी विरोध का आभास हो रहा है, तो इसी कारण से यहाँ पे विरोधाभास अलंकार होगा। ईंधन होता दृग जल का, दृग यानी होता है आंख का जल, यानी किसी विरही के हृदय में शीतल ज्वाला जलता है और उस ज्वाला के ईंधन के रूप में उस ज्वाला को जलाने का कार्य कौन करता है, उनके आँखों के जल करता है। यहाँ पे ये बताने का प्रयास किया है, लेकिन यहाँ पे शीतल ज्वाला के कारण से विरोधाभास स्पष्ट नजर आ रहा है। अब इनकी परिभाषा देख लेते हैं उदाहरण के द्वारा ही समझने के बाद। काव्य में जहाँ बाहर से विरोध दिखाई दे, कविता को पढ़ोगे तो आपको विरोधाभास नजर आएगा, विरोध नजर आएगा, किंतु वास्तव में विरोध ना हो वहाँ विरोधाभास अलंकार होता है। यानी वे अलंकार जहाँ काव्य में विरोध दिखाई दे किंतु वास्तव में विरोध ना हो तो वहाँ पे विरोधाभास अलंकार होता है। उदाहरण देखते हैं। या अनुरागी चित्त की गति समझे नहीं कोई, ज्यों ज्यों बूढ़े श्याम रंग त्यों त्यों उज्ज्वल होए। अनुरागी यानी प्रेम, चित्त यानी होता है मन या हृदय, गति समझे नहीं कोई। कवि कहते हैं कि जो प्रेमी व्यक्ति है उस व्यक्ति के मन या हृदय की गति को कोई भी नहीं समझ सकता। ज्यों ज्यों बूढ़े श्याम रंग, यहाँ पे जो श्याम रंग है, ज्यों ज्यों बूढ़े श्याम रंग त्यों त्यों उज्ज्वल हो, यानी यहाँ पे विरोधाभास कहाँ पे पता चल रहा है यहाँ पे कि श्याम रंग, श्याम रंग का अर्थ यहाँ पे होता है काला। काला रंग में अगर हम किसी को डुबोते हैं तो वो उज्ज्वल यानी सफ़ेद हो जाता है। अब आप स्वाभाविक सोचिए कि किसी व्यक्ति को यदि हम काले रंग में डुबोएंगे तो क्या वो सफ़ेद होगा? हो ही नहीं सकता। तो यहाँ पे विरोधाभास हो रहा है, लेकिन कविता की गहराई में जाएं तो वहाँ पे विरोध तो नज़र आ रहा है, लेकिन वास्तव में विरोध नहीं है। अब इनका वास्तविक अर्थ देखिए। कवि कहते हैं कि जो भी व्यक्ति जो है, श्याम अर्थात भगवान कृष्ण, जो भगवान कृष्ण के भक्ति में लीन है, ऐसे प्रेमी व्यक्ति के मन को, मन की गति को समझना आसान नहीं है। और उनका मन ज्यों ज्यों भगवान कृष्ण की भक्ति में लीन होता जाता है, वैसे वैसे उनका मन और भी पवित्र होता जाता है। अब अब देखिए यहाँ पे शुरू में तो विरोध लग रहा था, लेकिन यहाँ पे कोई विरोध नहीं, यानी भगवान कृष्ण की जो भक्ति करेगा उसमें जो लीन रहेगा, भगवान कृष्ण के भक्ति में जो डूबेगा, उसका मन जो है क्या हो जाएगा, पवित्र हो जाएगा। राइट। आगे देखते हैं तीसरा उदाहरण। मैं निज रोदन में राग लिए फिरता हूँ, शीतल वाणी में आग लिए फिरता हूँ। ये बारहवीं में है। हरिवंश राय बच्चन जी की जो आत्म परिचय कविता है वहाँ से है ये। मैं निज रोदन में आग लिए फिरता हूँ, रुदन में आग लिए फिरता हूँ, शीतल वाणी में आग लिए फिरता हूँ। यहाँ पे देखिए वाणी को शीतल बोल रहा है और उस वाणी में क्या है, आग लिए हुए फिरता हूँ। तो यहाँ पे विरोधाभास है क्योंकि शीतलता में आग हो ही नहीं सकता। लेकिन अर्थ समझिए, कवि कहते हैं कि मैं अपने प्रिय के वियोग में रुदन करता हूँ अर्थात तो रोता हूँ। उनसे जो प्रेम गीत निकलता है उसे गाते हुए मैं इधर उधर घूमता रहता हूँ। मेरी वाणी में हालांकि कोमलता है, शीतलता है, फिर भी उसमें प्रेम की तीव्रता है, यानी प्रेम रूपी तीव्रता, प्रेम रूपी लालसा है। तो यहाँ पे बोल रहा है कि उनका जो वाणी शीतल है और उस वाणी में उनकी प्रेम रूपी आग है। इस कारण से यहाँ पे हम बोल सकते हैं कि यहाँ पे कौन सा अलंकार है, विरोधाभास अलंकार है। विरोध का आभास हो रहा है लेकिन वास्तव में कोई विरोध नहीं, यानी वे अलंकार जहाँ विरोध तो दिखाई दे किंतु वास्तव में विरोध ना हो वहाँ पे विरोधाभास अलंकार होता है। आगे देखते हैं हमारे पास वक्रोक्ति अलंकार। वक्रोक्ति अलंकार, वक्रोक्ति शब्द का अर्थ देखते हैं। वक्र धन उक्ति, वक्र यानी होता है टेढ़ा और उक्ति अर्थात होता है कथन। अर्थ क्या हो जाएगा, वक्र या टेढ़ा कथन या कुटिल कथन। उदाहरण के द्वारा समझने का प्रयास करते हैं। इसमें क्या होगा, कौन द्वार पर राधे मैं हरि क्या वानर का काम यहाँ। यानी द्वार पे खड़ा होकर भगवान कृष्ण बोलता है कि राधे मैं हरि अर्थात भगवान कृष्ण हूँ, लेकिन राधा उनके शब्द को सुनकर वो बोलता है हरि अर्थात राधा जो है उनको वानर समझ जाता है। यहाँ पे हरि का दो अर्थ, कृष्ण अपने आप को कृष्ण के रूप में शो करता है, जबकि राधा उनको क्या समझ जाता है, वानर। तो राधा कहती है वानर अर्थात बंदर का यहाँ कोई काम नहीं है। यानी यहाँ पे कह सकते हैं कि श्रोता जो है बोल रहा है अलग, सॉरी वक्ता जो है बोल रहा है अलग और श्रोता जो है उनको समझ रहा है अलग। तो वहाँ पे होता है क्या, वक्रोक्ति अलंकार। आगे देखते हैं, परिभाषा पहले समझ लेते हैं। जहाँ वाक्य में वक्ता के कथन को श्रोता द्वारा श्लेष या काकू के कारण भिन्न अर्थ ग्रहण किया जाता है वहां वक्रोक्ति अलंकार होता है। यहाँ पे दो चीज है, एक श्लेष, श्लेष यानी चिपकना, काकू यानी होता है, काकू शब्द का अर्थ होता है, यहाँ पे देख लेते हैं हमारे पास काकू शब्द का अर्थ होता है ध्वनि विकार या आवाज में परिवर्तन। तो इसके दो प्रकार होते हैं, दो भेद होते हैं। पहला क्या है, श्लेष वक्रोक्ति अलंकार, और दूसरा है काकू वक्रोक्ति अलंकार। दोनों का परिभाषा यहीं पे है, कुल परिभाषा हो गया वक्रोक्ति अलंकार का ये, और इसी में हमारे पास दोनों का परिभाषा भी निकलेगा। कैसे? जहां काव्य में वक्ता के कथन का श्रोता द्वारा श्लेष के कारण भिन्न अर्थ ग्रहण किया जाता है वहां श्लेष वक्रोक्ति अलंकार होता है। अब दूसरा का देख लेते हैं, जहां काव्य में वक्ता के कथन का श्रोता द्वारा काकू के कारण यानी आवाज में परिवर्तन के कारण भिन्न अर्थ ग्रहण किया जाता है वहां काकू वक्रोक्ति अलंकार होता है। तीनों का परिभाषा यहीं पे, शब्दों में थोड़ा फेरबदल करना है। तो यहाँ पे देख लेते हैं, पहला इनके जो भेद है उसमें हमारे पास है श्लेष वक्रोक्ति अलंकार। श्लेष का अर्थ होता है क्या? चिपकना। श्लेष का अर्थ होता है क्या? चिपकना। जैसे ये दूसरा वाला उदाहरण अभी समझाया, यहाँ पे हरि शब्द में दो अर्थ चिपके हुए हैं। हरि का एक अर्थ हो रहा है कृष्ण और दूसरा अर्थ हो रहा है क्या? वानर यानी बंदर। यहाँ पे दूसरा उदाहरण के द्वारा और समझाने का प्रयास करता हूँ। दूसरा उदाहरण हमारे पास है, कौन तुम, कौन तुम है घनश्याम हूँ तो बरसों कित जाई। यहाँ पे भी राधा और कृष्ण के संवाद के बारे में बता रहे हैं कि कौन तुम, यानी कौन तुम करके पूछता है तो कृष्ण भगवान जवाब देता है हैं घनश्याम हम, यानी मैं कौन हूँ? घनश्याम हूँ। ठीक है, तो बरसों कित जाई। यहाँ पे कृष्ण अपने आप को बताता है कि मैं घनश्याम अर्थात क्या हूँ? कृष्ण हूँ। राधा समझती क्या है? तो बरसों कित जाई। रा, राधा इनको क्या समझ जाती है? बादल। राधा इनको क्या समझ जाता है? घनश्याम का अर्थ बादल, काले बादल। तो राधा कहती है बरसों कित जाई, तुम कहीं जाकर क्या करो? बरसों। तो यहाँ पे देखिए शब्द एक है, श्लेष यानी चिपकना, और एक जो घनश्याम शब्द है उसमें एक अर्थ कृष्ण हो रहा है और दूसरा बादल, और बादल के आधार पर ही राधा जो है उनको थोड़ा परेशान कर रही है कि तुम बादल हो तो कहीं जाकर बरसों, तुम्हारा मेरे पास कोई काम नहीं है। इस कारण से यहाँ पे एक ही शब्द यानी घनश्याम शब्द में दो अर्थ चिपके हुए हैं, एक कृष्ण और दूसरा बादल। इस कारण से यहाँ पे श्लेष वक्रोक्ति अलंकार होगा। दूसरा है हमारे पास कौन सा? काकू वक्रोक्ति अलंकार। काकू शब्द का अर्थ होता है ध्वनि विकार या आवाज में परिवर्तन। यानी जब कोई वक्ता बोलता है और सुनने वाले उनके शब्दों को सुनकर कुछ आवाज़ में परिवर्तन होने के कारण वो उसको अलग समझ जाता है। वक्ता बोलना अलग चाह रहा है, श्रोता उनको अलग समझ जाता है, तो वहाँ पे काकू वक्रोक्ति अलंकार होगा। देखिए कैसे, यहाँ पे केयर कीजिए, जाओ मत बैठो। देखो जाओ मत के बाद अल्प विराम है, जाओ मत बैठो यानी जाने के लिए नहीं बोल रहा है बल्कि बैठने के लिए कह रहा है। अब देखिए जाओ मत बैठो, जाओ के बाद अल्प विराम, मत बैठो, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, जाओ यानी जाने के लिए कह रहा है, मत बैठो यानी बैठो मत। तो शुरू में देखिए अल्प विराम के ऊपर यहाँ पे पता चल रहा है जाओ मत बैठो, यानी जाने के लिए नहीं बोल रहा है बल्कि बैठने के लिए बोल रहा है। जाओ मत बैठो, अब यहाँ पे बोल रहा है कि जाओ मत बैठो, यानी यहाँ पे शब्दों के ऊपर डिपेंड करता है कि उनका अर्थ सामने वाला क्या निकालता है। उनके बोले गए, उनके जो जहाँ पे रुकावट होता है, जहाँ पे अल्प विराम है, वहाँ पे उनको समझने की ज़रूरत है। दूसरा उदाहरण लेते हैं, आप जाइए तो, यहाँ पे पूर्ण विराम है, आप जाइए तो अर्थात आप जाइए। दूसरा है आप जाइए तो, यहाँ पे प्रश्नवाचक चिन्ह है, यानी क्या बोल रहा है, आप नहीं जाइए। प्रश्नवाचक चिन्ह के कारण उनको जाने से मना किया जा रहा है और पूर्ण विराम के कारण उनको जाने के लिए बोला जा रहा है। तो आप, आप जाइए तो अर्थात जाइए, आप जाइए तो प्रश्नवाचक है, इस कारण से आप नहीं जाइए। इस प्रकार से हमारे पास यहाँ पे ये भी अलंकार हो गया। तो हम अलंकार के कड़ियों में कुछ महत्वपूर्ण अलंकार को देखें जो ग्यारहवीं और बारहवीं में विशेष तौर पे काम आता है। आ, इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे इस चैनल को आप यूट्यूब में जाके सब्सक्राइब करें, अच्छा लगे वीडियो तो लाइक करें और अपने दोस्तों को शेयर करें ताकि इस वीडियो को पढ़कर उनको भी कुछ फ़ायदा हो सके। धन्यवाद।